नमस्कार, स्वागत है आपके अपने mix rasoi recipes चैनल में। इडली बनाने के लिए हमने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम उड़द की दाल ली है, डेढ़ सौ ग्राम चावल लिए हैं। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से धो लेंगे, दो से तीन बार साफ पानी से मसल मसल के धोएं ताकि जो उनमें स्टार्च है वो निकल सके। एक गिलास पानी डालकर इन्हें पाँच से छः घंटे के लिए रख देंगे ताकि ये फूल सके। दाल चावल भीग चुके हैं तो इन्हें मिक्सी के जार में डाल के इसका एक पेस्ट बना लेंगे। अगर मिक्सी में थोड़ी दिक्कत आए पीसने में तो आप दो चम्मच करीब पानी डाल सकते हैं। साथ ही हमने लिया है इडली का सांचा। अब इसके हर एक मोल्ड में तेल लगा लेंगे थोड़ा सा, ताकि जो हमारी इडली है वो चिपके ना और साथ ही जले ना। अब हमारा जो बैटर है इसे अच्छे से फेंट लेंगे। आप इस बैटर को जितना फेंटेंगे उतनी ही हमारी जो इडली है वो अच्छी बनेगी और बैटर है फ्लफी बन जाएगा। अब ऐड करेंगे आधा बड़ा चम्मच इनो। अगर आपके पास इनो नहीं है तो आप खाने वाला सोडा भी ऐड कर सकते हैं। दोबारा से अच्छे से फेंट लेंगे। अब जो मोल्ड है उनमें हम एक चम्मच भर के बैटर डाल देंगे। ज़्यादा ना भरें वरना फूल इडलियाँ फूल के बाहर आ जाएंगी। अब इडली के सांचे को हम कढ़ाई में रख के पकाएंगे। याद है पानी ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए।
अब पाँच से छः मिनट ढककर पकाएंगे, तक अच्छे से भाप ना बन सके तब तक पकाएंगे। देखिए भाप बन चुकी है। अब हम इडली चेक कर लेते हैं। एक चाकू की सहायता से हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए बिल्कुल नहीं चिपक रही है। आप देख पा रहे होंगे कि बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। तो समझिए इडली बनकर रेडी है। देखिए हम इडली आपको तोड़कर बताते हैं कितनी सॉफ्ट और कितनी कितनी स्पंजी बनी है। साथ ही इसे सांभर, लाल चटनी, गरी चटनी के साथ सर्व करेंगे। इस रेसिपी को आप घर पर ज़रूर ट्राई करें। अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।